हे गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। हाल की जो बड़ी खबर है वो ये है कि हाल ही में जो israel और हमास का जो वॉर चल रहा था उसमें hezbollah ने कई सारे कई सारे मिसाइल दाग दिए हैं, दर्जनों मिसाइल दाग दिए हैं israel की तरफ। israel का जो नॉर्थ का हिस्सा है दोस्तों, वहां पर जो hezbollah है उसने कई सारे मिसाइल दाग दिए हैं। आपको याद होगा कि हाल ही में ईरान ने कहा था कि वो israel पर बड़ा हमला कर सकता है। आपको याद होगा 48 घंटे की चेतावनी दी गई थी। अब उसके बाद ये जो hezbollah है, hezbollah ने israel पर हमला कर दिया है। आपको बता दें कि hezbollah का जो ये अटैक था दोस्तों, ये बहुत ही खतरनाक था। israel का जो ड्रोन सिस्टम है दोस्तों, उसने बचा लिया कई सारे मिसाइलों को आसमान में ही, कई सारे मिसाइलों को नष्ट कर दिया। आपको बता दें कि टाइम्स ऑफ israel की रिपोर्ट के मुताबिक करीब 40 रॉकेट दागे गए उत्तरी israel में। हालांकि हमले में किसी के घायल होने की तत्काल रिपोर्ट नहीं है, कोई भी इस हमले में घायल नहीं हुआ है, लेकिन कुछ क्षेत्र इन मिसाइल हमलों से प्रभावित हुए हैं। israel की एजेंसी आईडीएफ के अनुसार इनमें से कुछ रॉकेट को सफलतापूर्वक रोक दिया गया, हालांकि कुछ अन्य खुले क्षेत्रों में उतरे या लेबनान के क्षेत्रों में ही गिर गए। और आपको ये बता दें कि हाल ही में ईरान ने जो israel से लिंक जो शिप था उसको सीज कर लिया। एक बिलियनर का जो शिप था उसको सीज कर लिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो शिप है, आपको ये वीडियो दिखाते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो आप यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से जो हेलीकॉप्टर है, सो ये जो शिप है इसको पूरी तरीके से कंट्रोल में ले लिया गया, ईरान की तरफ से उसे सीज कर लिया गया। ये खबर आने के बाद कि ईरान israel पर अटैक करेगा, कई सारे जो पीस समझौते हो रहे थे, लेकिन हाल ही में जब hezbollah ने ये अटैक कर दिया है दोस्तों, पैनिक क्रिएट हो गया है पूरे मिडिल ईस्ट में। ऐसा लग रहा है जितने भी पीस से रिलेटेड बातें थी वो अब धरी की धरी रह जाएंगी। और आपको याद होगा कि हाल ही में जो इस्माइल हानिया है, इनके जो आपको पता होगा, मैंने बताया था आपको पिछली वीडियो में कि ये हमास के एक लीडर हैं, इनके तीन बच्चों को मार दिया गया था इजरायली एयर स्ट्राइक में। आपको पता होगा कि कार में वो ट्रैवल कर रहे थे, जिस दौरान उनके ऊपर एयर स्ट्राइक होता है और वो तीनों मारे जाते हैं। आपको बता दूं उसी समय जो यूएन है, यूएन में समझौता हो रहा था कि पीस को लेकर कि israel को किस प्रकार से रोका जाए और ये जो वॉर है इसको खत्म किया जाए। अब ये हमला होने के बाद जो इस्माइल है, इनका कहना था कि कोई भी पीस समझौता नहीं होगा और कई सारे हमास के जो लीडर थे उनका कहना था कि हम israel को जवाब देंगे, israel पर बड़ा हमला करेंगे। तो हमास के लीडरों के द्वारा ये सब कहे जाने के बाद मिडिल ईस्ट में पूरी तरह से पैनिक क्रिएट हो गया है और ऐसा लग नहीं रहा है कि अब स्थिति कुछ टाइम तक शांत रहेगी। और आपको ये बता दूं, यूएस ने बड़ी बात कही है। यूएस ने अपने जो वॉरशिप है दोस्तों वो ईरान के पास तैनात कर दिए हैं, ताकि जो israel है, israel पर अगर ईरान अटैक करता है तो यूएस israel को बचाने के लिए israel के समर्थन में ईरान पर अटैक कर सके। जो बाइडन ने ईरान को बड़ा जवाब दिया है, मैं आपको आगे उसको बताऊंगा। आप यहां पर देख सकते हैं कि इंडिया ने भी एडवाइस किया जो भारतीय नागरिक है उनको।
भारतीय विदेश मंत्रालय ने यह कहा है कि सभी भारतीय जो ईरान या फिर israel में रह रहे हैं उनसे अनुरोध है कि वे वहां भारतीय दूतावास से संपर्क करें और अपना पंजीकरण कराएं। उनसे यह भी अनुरोध किया जाता है कि वे अपनी सुरक्षा के बारे में अत्यधिक सावधानी बरतेंगे। ये पूरा दोस्तों विदेश मंत्रालय हमारा जारी किया है, क्योंकि क्षेत्र में जो स्थिति है उसको देखते हुए ऐसा लग रहा है कि ईरान भी अटैक कर सकता है israel पर, इसलिए ईरान और israel में रहने वाले भारतीय नागरिकों को भारतीय विदेश मंत्रालय ने चेतावनी दी है। और आपको यह भी बता दूं कि जो बाइडन ने हाल ही में कहा है कि ईरान कभी भी israel पर हमला कर सकता है और यह भी कहा जो बाइडन ने कि हम पूरी तरह से israel का समर्थन करते हैं। जो बाइडन का कहना है अमेरिकी राष्ट्रपति की उम्मीद है कि ईरान देर से नहीं बल्कि जल्द ही israel पर हमला करेगा। बाइडन ने भी स्पष्ट रूप से israel का बचाव करते हुए कहा, हम israel का समर्थन करेंगे, हम israel की रक्षा में मदद करेंगे और ईरान सफल नहीं होगा। ये साफ तौर पर जो बाइडन ने ईरान को चेतावनी देते हुए कह दिया कि अगर ईरान ने हमला किया तो हम israel के समर्थन में खड़े हैं पूरी तरह से उसके पीछे। और दोस्तों आपको ये भी बता दें कि हाल ही में ब्लूमबर्ग ने बताया है, मतलब एक रिपोर्ट के जरिए बताया गया है कि अगले 48 घंटों के भीतर ड्रोन या फिर मिसाइलों के जरिए जो ईरान है वो israel पर हमला कर सकता है, यानी ईरान यहूदी राज्य पर हमला कर सकता है। Hezbollah का तो कहना है कि वो ईरान से अकेले ही वॉर कर लेंगे, लेकिन आपको पता है कि पूरी तरह से Hezbollah का समर्थन करता है ईरान। और आपको ये भी जानकारी दे दें कि हाल ही में जब Hezbollah के द्वारा नॉर्थ में अटैक किया गया तो जो अमेरिका की स्टॉक मार्केट है वो भी पूरी तरीके से नीचे गिर गई और बहुत ज्यादा क्षति हुई है उसको। फिलहाल आपको क्या लगता है, क्या ये युद्ध और भी लार्ज स्केल पर होने वाला है या ईरान israel पर हमला कर देगा और ये युद्ध और लंबा चलेगा? आपके हिसाब से आपको क्या लगता है? आप अपने जवाब कमेंट्स में दीजिए। जय हिंद, जय भारत।